Yeh Rishta Kya Kehlata Hai, Abhimanyu के गले लगकर खूब रोएगी अक्षरा, क्या Abhir के लिए फिर एक होंगे दोनों? Yeh Rishta Kya Kehlata Hai में इन दिनों हाई वोल्टेज फैमिली ड्रामा देखने के लिए मिल रहा है। शो के लास्ट एपिसोड में दिखाया गया कि Abhir की तबीयत काफी बिगड़ जाती है, जिस वजह से उसकी सर्जरी करनी पड़ती है, लेकिन abhimanyu खुद को संभाल नहीं पाता। abhimanyu की ऐसी हालत देखकर आरोही भी घबरा जाती है, लेकिन अपकमिंग एपिसोड में एक नया सीन देखने के लिए मिलेगा। Akshara abhimanyu से गले मिलेगी। अब ये होगा कैसे, आइए आपको बताते हैं। ये रिश्ता के अपकमिंग एपिसोड में देखने के लिए मिलेगा कि abhimanyu ऑपरेशन थिएटर में अपने बेटे को देखकर फ्रीज हो जाएगा और कुछ करेगा नहीं। यह बात आरोही को भी परेशान करेगी और वह बाहर खड़े सभी घरवालों को बताएगी। इसके बाद आरोही फिर से ऑपरेशन थिएटर में जाएगी और abhimanyu से तेज आवाज में कहेगी, तुम्हारा बेटा मर रहा है, उसे तुम्हारी जरूरत है। यह बात सुनकर abhimanyu होश में आता है और अपने बेटे पर ध्यान देता है। शो में आगे देखने के लिए मिलेगा कि abhimanyu Abhir की सर्जरी करने में सफल होगा और वह पूरी तरह ठीक हो जाएगा, लेकिन उसे अभी आईसीयू में ही रखा जाएगा। यह बात आकर abhimanyu सबको बताता है, जिसके बाद सब खुशी में रोने लगते हैं। अक्षरा भी खुश होकर दूसरी तरफ चली जाती है और अकेले में भगवान को धन्यवाद करती है। इसी दौरान अभि भी अक्षु के पीछे आता है और जैसे ही वह उसके पास आकर खड़ा होता है तो अक्षरा उसे गले लगा लेती है। यह चीज होते ही abhimanyu हैरान रह जाता है। ये रिश्ता में आगे देखने के लिए मिलेगा कि Akshara abhimanyu से कहेगी कि हमारे बीच कितनी भी परेशानियां हैं, लेकिन आज तुमने मेरे बेटे की जान बचाई है, इसके लिए थैंक यू। थोड़ी देर बाद अभिनव भी abhimanyu के कैबिन में जाता है और उसे गले लगा लेता है। हालांकि अब कहानी में आगे नया ट्विस्ट आएगा, जब Akshara Abhir को लेकर कसौली चली जाएगी। What's your reaction on this? Let us know in the comments. And subscribe to the channel for all the latest news and updates on television.